Hello kids, welcome to Zenith Academy Online. मैं हूं फरहा डीएम और आज हम करेंगे SSC Class 8 का चैप्टर Compound Interest. हम उसका आज Practice set 14.1 सॉल्व करेंगे। बहुत ही इजी चैप्टर है और एक्सरसाइज भी इसकी बहुत ही इजी है, बहुत स्कोरिंग चैप्टर है, तो पूरा वीडियो एंड तक देखिए ताकि आपको सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ आ जाए। तो पहले हम समझते हैं कि इंटरेस्ट क्या होता है। अब जैसे हमारे पास पैसे पड़े हुए हैं घर में, हम्म, हम अर्न करते हैं, हमारे पास पैसे हैं, कुछ भी है, तो अब ये पैसे अगर तुम एक गुल्लक में डाल के रखोगे तो एक साल बाद वो बढ़ तो नहीं जाएंगे, फिर से जब गुल्लक खोलोगे तो वही उतना ही पैसा रहेगा तुम्हारे पास, राइट? तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग बैंक में रख देते हैं। तो बैंक में एक तो वो सिक्योर रहते हैं, प्लस बैंक वो पैसा यूज करता है और उस यूज करने की वजह से वो हमें कुछ इंटरेस्ट अमाउंट देता है। ओके, तो हमने हमारा पैसा डिपॉजिट किया बैंक में, तो हमें भी कुछ फायदा होना चाहिए ना। तो फायदा क्या होता है, बैंक हमें उन पैसों पे कुछ इंटरेस्ट दे देता है, तो वो होता है इंटरेस्ट जो हमें हमारे डिपॉजिट पे मिला। अब क्योंकि बैंक वो पैसा यूज कर रहा है, तो बैंक कहाँ यूज कर रहा है, बैंक वो पैसा किसी और को लोन दे देता है। ओके, तो कोई नीडी है जिसको लोन चाहिए, तो वो पैसा बैंक किसी और को लोन दे देगा और इन रिटर्न बैंक उससे क्या लेगा, इंटरेस्ट। तो जैसे हम अगर थाउजेंड रुपीज लोन दे रहे हैं, आई मीन डिपॉजिट कर रहे हैं बैंक में, ओके, तो हम थाउजेंड रुपीज बैंक को देते हैं, बैंक हमें बोलता है ठीक है तुमने मुझे थाउजेंड रुपीज दिए, मैं तुम्हें देता हूं इन रिटर्न फाइव परसेंट इस थाउजेंड रुपीज पे। ओके, अब बैंक क्या करेगा, बैंक वो थाउजेंड रुपीज लेके किसी और को दे देगा। ओके, और वो जब थाउजेंड रुपीज देगा लोन में, तो वो बदले में क्या लेगा, सपोज वो लेगा टेन परसेंट इंटरेस्ट, कि मैं तुम्हें टेन परसेंट इंटरेस्ट पे लोन देता हूं। तो बैंक क्या बन जाता है, एक मीडिएटर बन जाता है, राइट। और वो इंटरेस्ट देता भी है जो डिपॉजिट करता है फंड, और वो इंटरेस्ट उन लोगों से लेता है जो उनसे लोन लेता है। तो ये इंटरेस्ट का फंडा है। अब इंटरेस्ट दो तरीके से कैलकुलेट होता है, एक होता है simple interest, एक होता है Compound Interest. तो अभी हम लोग उसके बारे में पढ़ते हैं। तो अब हम समझते हैं कि simple interest और Compound Interest में बेसिक डिफरेंस क्या है और क्यों Compound Interest ज्यादा अच्छा है हमारे लिए। तो सपोज ये एक बैंक simple interest पे हमें दे रही है five percent on only principal. Okay, इसका क्या मतलब कि सपोज हमने टेन थाउजेंड रुपीज जमा करवाए बैंक में, अब ये फाइव परसेंट के हिसाब से एक साल में हमको कितना पैसा देगी, वो हमें देगी फाइव हंड्रेड। ओके, तो five percent of ten thousand becomes five hundred.
अब हर साल ये सेम प्रिंसिपल लेगी टेन थाउज़ेंड टेन थाउज़ेंड पे फाइव परसेंट कैलकुलेट करेगी और हर साल तुम्हें फाइव हंड्रेड देती रहेगी। ओके, ये हो गया simple interest. ठीक है, बहुत ही सिंपल है। अब आता है Compound Interest. Compound Interest में टेन थाउज़ेंड ही है हमारा प्रिंसिपल। ओके, टेन थाउज़ेंड ही है फर्स्ट ईयर में, फाइव परसेंट हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो फाइव परसेंट के हिसाब से टेन थाउज़ेंड पे कितना होता है फाइव हंड्रेड। फर्स्ट ईयर में हमें फाइव हंड्रेड दे देगी, but compound interest main start कब होता है, सेकेंड ईयर से, जब वो हमारा इंटरेस्ट क्या आ गया फाइव हंड्रेड और हमारा प्रिंसिपल क्या हो गया है टेन थाउज़ेंड जो पहले से था, तो ये फाइव हंड्रेड टेन थाउज़ेंड में ऐड करके जो हमारा टोटल प्रिंसिपल बनता है टेन थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड। अब सेकेंड ईयर में वो इस अमाउंट पे इंटरेस्ट कैलकुलेट करके हमें देगी। ओके, तो क्या हो गया, simple interest में तो हर साल हम टेन थाउज़ेंड पे ही कैलकुलेट कर रहे थे, लेकिन Compound Interest में हर साल वो इंटरेस्ट को भी प्रिंसिपल में ऐड कर लेते हैं और फिर उसके ऊपर इंटरेस्ट कैलकुलेट करते हैं। ओके, तो हर साल हमारा प्रिंसिपल बढ़ता रहेगा और हमें इस वजह से इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट से जो मिलता है वो भी ज्यादा मिलता रहेगा। तो इंटरेस्ट ज्यादा प्रिंसिपल पे कैलकुलेट होगा, हमें ज्यादा मिलेगा। तो Compound Interest से जब हमारी बैंक हमें देती है रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो वो हमें हमारा अमाउंट हमेशा ज्यादा मिलेगा और हमें फायदा होगा उससे। ओके, तो ये बेसिक डिफरेंस है simple interest और Compound Interest में। तो एक बार हम फॉर्मूला देख लेते हैं दोनों के। Simple interest सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए बता रही हूँ, सिर्फ रिकॉल कर रहे हैं हम उस कंसेप्ट को, वो प्रैक्टिस सेट में यूज नहीं आएगा, हम लोग सिर्फ Compound Interest करेंगे। तो simple interest का फॉर्मूला क्या होता है, P N R upon hundred. तो सपोज हमारा प्रिंसिपल अमाउंट थाउजेंड रुपीज है, ओके, और एन हो गया नंबर ऑफ ईयर्स हमारा टू हो गया सपोज, और सपोज आर है हमारा टेन परसेंट। ओके, तो simple interest बहुत इजीली निकल जाएगा, thousand into two into ten upon hundred, तो क्या हो गया टू हंड्रेड रुपीज। ओके, तो ये हमारा simple interest हो गया। अब हम देखते हैं कि Compound Interest क्या है। तो Compound Interest का डायरेक्टली फॉर्मूला नहीं होता है, पहले अमाउंट निकालना होता है और फिर Compound Interest जो निकालना है वो तो आप अमाउंट में से प्रिंसिपल माइनस कर लोगे तो क्या मिल जाएगा, इंटरेस्ट मिल जाएगा। तो amount is equal to, suppose हम यही वैल्यूज लेते हैं, ओके, थाउजेंड टू और टेन की वैल्यू, और अमाउंट क्या हो जाता है यहाँ पे थाउजेंड कर लो, P one plus R upon hundred raise to power N, तो ये पी हो गया one plus R upon hundred, R क्या हो गया हमारा टेन, टेन अपॉन हंड्रेड, और एन क्या है टू। ओके, तो ये हमारा फॉर्मूला हो गया।
अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे। तो सपोज टेन अपॉन हंड्रेड मतलब ये जीरो कट गया, तो ten ten plus eleven upon ten raise to two thousand into one twenty one upon hundred, right, eleven into eleven one twenty one, और ये जीरो कट गया और हमारा आंसर हो गया वन टू वन जीरो। तो ये अब हमारा क्या है, अमाउंट है, ये हमारा इंटरेस्ट नहीं है, अमाउंट है। इंटरेस्ट कैसे निकालेंगे, compound interest is equal to A minus P which is equal to one two one zero minus one thousand, ठीक है, प्रिंसिपल ये है। तो इंटरेस्ट हो गया हमारा टू वन जीरो। अब देखो हमारा simple interest अगर हमने निकाला था तो वो टू हंड्रेड था और Compound Interest निकाला है तो टू हंड्रेड एंड टेन है। तो कैसे दो साल में आपको इंटरेस्ट यहाँ पे टू हंड्रेड मिलता है और यहाँ पे टू हंड्रेड टेन, और ये प्रिंसिपल कितना था हमारा, सिर्फ थाउजेंड रुपीज ही हमने बैंक में जमा कराया था, राइट। तो अगर सपोज आपका प्रिंसिपल ज्यादा हुआ तो सोचो कि आप अगर Compound Interest से कैलकुलेट होता है तो हमें कितना ज्यादा मिलता है as compare to simple interest. Yes, so let's start our practice set 14.1. Find the amount and compound interest. इसमें तीन पार्ट्स है। फर्स्ट पार्ट में हमारा प्रिंसिपल अमाउंट दिया हुआ है टू थाउजेंड रुपीज, सेकंड में रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है फाइव परसेंट और ड्यूरेशन है टू इयर्स। तो अमाउंट का फॉर्मूला लगा देते हैं, P equal to one plus R upon hundred raise to power N. Values डालते हैं अब, two thousand one plus R, R है हमारा five upon hundred raise to power two, two thousand, इसको हम कर सकते हैं वन अपॉन ट्वेंटी और फिर ये twenty into twenty into one plus one हो जाता है twenty one by twenty raise to two, which becomes two thousand into four forty one upon four hundred. Okay, तो ये कट गया, ये वन और ये फाइव, तो फोर फोर्टी वन इंटू फाइव हो जाता है हमारा two thousand two hundred and five. Okay, तो अब हमारे पास आ गया है अमाउंट, ठीक है। अब हम निकालेंगे Compound Interest. तो Compound Interest क्या हो जाता है, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। तो हमारा अमाउंट है two two zero five minus principal, principal हमारा टू थाउजेंड है which is equal to two zero five. तो हमारा Compound Interest क्या हो गया, टू जीरो फाइव रुपीज।
अब हम देखते हैं हमारा सेकंड पार्ट। तो सेकंड पार्ट में प्रिंसिपल दिया हुआ है 5000, रेट ऑफ इंटरेस्ट 8% और ड्यूरेशन है 3 इयर्स। तो let's start with the formula. A equal to 1 plus P into 1 plus R upon 100 raise to N. So P हमारा हो जाएगा 5000 इंटू 1 प्लस 8 है हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो 8 upon 100 raise to power 3। Let's see now. 1 plus 8 by 100 को हम ऐसे लिख सकते हैं 108 upon 100 raised to power 3. 108 और 100 को हम काट सकते हैं, आ, ये 4 के टेबल में आता है, ओके, तो ये 4 से डिवाइड हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा 27 और ये 4 से डिवाइड होगा तो 25। Now we can write as 5000, bracket अपन ओपन कर लेंगे तो क्यूब है तो तीन बार लिखेंगे into 27 upon 25 into 25 into 25। बहुत बड़ा कैलकुलेशन है। 25 वन ज़ा 25 और ये हमारा 200 हो गया। सिमिलरली 25 वन ज़ा 25 और ये हमारा हो जाता है 8। तो अब ऊपर हमारे पास बचता है 8 into 27 into 27 into 27 और नीचे बच जाता है 25। तो अब ये कैलकुलेशन मैंने एक्चुअली करके रखा हुआ है, इसलिए मैं आपको आंसर देती हूँ डायरेक्ट 6298.56। आपको ये कैलकुलेशन करना है, ये यहाँ पे बहुत लेंदी हो जाएगा इसलिए मैं नहीं कर रही हूँ, लेकिन आपको ये करके सॉल्व करना है। अब हमारा अमाउंट निकल गया है। अब हम देखेंगे Compound Interest. तो Compound Interest क्या होगा? Amount minus principal. Amount minus principal क्या हो जाएगा? 6298.56 minus principal minus 5000, which becomes 1298.56 rupees. Okay, बहुत ही इजी था। अब हम ये नेक्स्ट देखते हैं। तो थर्ड पार्ट है हमारा principal 4000, rate of interest 7.5 और duration 2 years. So let's start with the formula. Formula लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी अगर हमें क्वेश्चन भी रॉन्ग हो जाए तो एटलीस्ट हमें फॉर्मूले के मार्क्स मिलते हैं। सब्सटीट्यूट करो वैल्यू 1 plus 7.5 upon 100 raise to N क्या हो जाता है 2 है हमारा।
तो फोर थाउजेंड, अब सेवन पॉइंट फाइव है यहाँ पे, तो सबसे पहले इस कैलकुलेशन को ठीक करना है हमको। तो सेवन पॉइंट फाइव की जगह इसको इजी बनाने के लिए हम लिखते हैं सेवेंटी फाइव। अब हमने अगर ऊपर से एक डेसिमल हटाया है तो क्या होगा, डिनोमिनेटर में टेन से मल्टीप्लाई हो जाएगा वो, तो हंड्रेड की जगह वो थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है, रेज टू टू। सेवेंटी फाइव और हाँ वन थाउजेंड को हम कट कर सकते हैं, राइट, ट्वेंटी फाइव के टेबल से। सपोज ये थ्री और ये फोर्टी। अब हम इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं, four thousand forty three upon forty raise to two. तो ये हो गया हमारा four thousand into forty three into forty three upon forty into forty. Zero और जीरो कट हो गया, ठीक है, फोर वन ज़ा फोर्टी टेन, ठीक है, फोर को यहाँ पे टू से काट लिया, ये टेन को हमने फाइव कर दिया, तो हमारे पास फाइनली बचता है five into forty three into forty three upon two. Okay, तो अब इस कैलकुलेशन को आपको करना है, मैंने ऑलरेडी कैलकुलेट करके रखा है और इसका आंसर आता आता है four six two two point five. तो ये हमारा अमाउंट हो गया। और अब Compound Interest हमारा हो जाएगा amount minus principal, which becomes four six two two point five minus four thousand. Principal हमारा फोर थाउजेंड है, which becomes six twenty two point five rupees. Okay, तो ये अमाउंट आ गया और ये प्रिंसिपल आ गया हमारा, सॉरी Compound Interest. अब हम देखते हैं second question. Sameer Rao has taken a loan of twelve thousand five hundred at a rate of twelve percent per annum for three years. If, if the interest is compounded annually, then how many rupees should he pay to clear his loan? तो अब ये क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। यहाँ पे क्या लिखा है, how many rupees should he pay to clear his loan, मतलब ये लोग हमसे अमाउंट पूछ रहे हैं। ओके, तो हमें सिर्फ अमाउंट तक ही निकालना है, जो नेक्स्ट पार्ट हम करते हैं Compound Interest निकालने का वो नहीं करना है, तो सिर्फ अमाउंट पे निकाल के रुक जाना है। So let's start. Amount is equal to P one plus R upon hundred raise to N. अब P होता है हमारा one two five zero zero.
One plus R is twelve upon hundred raise to three, one two five zero zero और ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड को हम पहले ही डिवाइड कर सकते हैं तो टू से डिवाइड करते हैं सिक्स फिफ्टी, इसको फिर से करेंगे थ्री और ये ट्वेंटी फाइव आ जाता है। तो ट्वेंटी फाइव यहाँ पे वन प्लस थ्री तो हमारा आ जाएगा twenty eight upon twenty five raise to three. ठीक है, तो one two five zero zero into twenty eight into twenty eight into twenty eight upon twenty five to twenty five into twenty five. अब हम इसको डिवाइड कर सकते हैं ट्वेंटी फाइव वन से और ये हो जाता है फाइव हंड्रेड, ट्वेंटी फाइव के टेबल से कर दिया, फिर से वन और यहाँ पे आ जाता है ट्वेंटी। अभी हम फाइव से डिवाइड कर सकते हैं, ये हो जाता है फोर, ये होता है फाइव। ठीक है, इससे ज़्यादा हम नहीं कर सकते हैं तो इसको अब मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ओके, अपॉन फाइव, तो इसका आंसर हो जाता है one seven five six one point six zero. तो ये हमारा हो जाता है अमाउंट। तो फाइन, जब फाइनल क्वेश्चन खत्म हो जाए तो हमेशा we can write the answer as Samira should pay this many rupees to clear his loan, क्योंकि ऐसे वर्ड प्रॉब्लम्स में अगर आप ये आंसर का एक लाइन लिख लेते हैं तो अच्छा रहता है। ठीक है, तो बस ये क्वेश्चन सब्सटीट्यूट करने हैं इन सब में वैल्यूज और आंसर निकालना है। तो ट्रिकीएस्ट पार्ट इज तुम्हारा कैलकुलेशन करेक्ट होना चाहिए, तो अगर वो करेक्ट हो गया तो बहुत ही स्कोरिंग क्वेश्चन है, बहुत अच्छे से मार्क्स मिल सकते हैं इस चैप्टर में आपको। तो ये एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है अब। To start a business, Shalaka has taken a loan of eight thousand rupees at rate of interest ten and a half. After two years, how much compound interest she will have to pay? यहाँ पे क्या पूछा है? Compound interest. तो हमें फाइनल आंसर में Compound Interest निकालना है। तो अब पहले Compound Interest के लिए हमेशा अमाउंट निकालेंगे हम लोग। तो अमाउंट निकाल दिया हमने, एट थाउजेंड है हमारा प्रिंसिपल, वन प्लस आर क्या हो जाता है टेन पॉइंट फाइव अपॉन हंड्रेड और एन है हमारा टू, राइट। अब कर देते हैं जैसे हमने पहले किया था सेवन पॉइंट फाइव के साथ, तो इसी तरह टेन पॉइंट फाइव को भी हम कर लेंगे। तो वन प्लस यहाँ पे हंड्रेड एंड फाइव लिख के नीचे हम थाउजेंड कर देते हैं, रेज टू टू।
तो eight thousand hundred and five और थाउज़ेंड को हम कट कर सकते हैं, राइट। तो उसको हम करते हैं, सपोज फाइव से कट किया हमने तो ये ट्वेंटी वन और यहाँ पे टू हंड्रेड, तो ये हो जाएगा two twenty one into two twenty one upon two hundred into two hundred, ठीक है। ज़ीरो ज़ीरो कट गए, एक ज़ीरो यहाँ से कट गया और ये सॉरी ट्वेंटी और यहाँ पे ये एट, तो ये ट्वेंटी से एट कैसे कटेगा, फोर से हम कर सकते हैं, राइट। तो अच्छा, फोर के टेबल में ये टू हो जाता है और ये हो जाएगा हमारा फाइव, टू और टू यहाँ से कट गया, ठीक है। तो हमारा फाइनल है answer two twenty one into two twenty one upon five. तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आता है nine seven six eight point two. अब ये हमारा अमाउंट हो जाता है। हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है, Compound interest. तो Compound Interest क्या हो जाता है, amount minus principal, minus eight thousand कर लिया तो इसका आंसर आ जाता है हमारे पास one seven six eight point two. तो ये हमारा फाइनल आंसर होता है। ओके, यहाँ हमारा 14.1 Practice set खत्म होता है। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट है या कोई भी प्रॉब्लम है समझने में तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें और मुझे बताएँ कि आपको क्या प्रॉब्लम है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you friends, keep learning with Zenith Academy Online.